तो यहाँ पे Hppsc यानी कि शिमला बोर्ड की तरफ से रिक्रूटमेंट हमें देखने को मिल रही है और लास्ट डेट रहेगी आठ सात दो हज़ार इक्कीस, तो इसको बड़े ध्यान से देखिएगा। इससे पहले पहले आपको अपना फॉर्म जो है फिलअप करना है अच्छे से फाइनली। यहाँ कुछ एक इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, इनको ध्यान से देखिएगा। ये इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं होती हैं कि इनको एक एक पढ़ें, फिर भी आपके लिए पढ़ना ज़रूरी है अगर आप अप्लाई करोगे तो। कंप्यूटर प्रोग्रामर की ये वैकेंसीज़ हैं, तो यहाँ पे सबसे पहले तो देखो आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, क्योंकि 50 से 70 परसेंट स्टूडेंट्स इन वीडियोस को देखते हैं जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल नहीं करते हैं, तो ऐसे में उनका टाइम वेस्ट करना नहीं चाहिए। तो पहले ही बता रहा हूँ, अगर आप बी टेक हैं, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग और information technology with programming as an essential component of the degree course, या फिर आप एम सी ए हैं, बी और सी लेवल, या फिर कोर्स हो N I E L I T का, ठीक है, या फिर सिंपली आप I T में एम सी ए हैं। तो यहाँ पे इन्होंने साफ तौर पे बताया है कि masters degree in computer science और masters degree in information technology. बाकी डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशंस आपको हिमाचल प्रदेश के बारे में पता हो, कितनी वैकेंसीज़ हैं और कैसे अप्लाई करना है, क्या सैलरी रहेगी वगैरह वगैरह, हम सब कुछ देखने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिए। एज लिमिट की बात करें तो 18 से 45 साल। अब मुझे ये समझ नहीं आता कि 18 साल किस हिसाब से ये रखते हैं। अगर कोई बी टेक करेगा या फिर मास्टर डिग्री करेगा तो उसकी आयु 18 कैसे हो सकती है, फिर भी आपको ध्यान से देखना है। 18 से 45 साल इन्होंने आयु बताई हुई है। बाकी जो भी एस सी एस टी या फिर कैटेगरी वाले हैं, पाँच सालों का रिजर्वेशन उनको मिलेगा और ये सब कुछ देखा जाएगा एक एक दो हज़ार इक्कीस के अकॉर्डिंग। अप्लाई कैसे करना है, आपको क्या करना है, सबसे पहले तो ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशंस में जो भी रजिस्ट्रेशंस हैं वो करनी है, फिर आप आसानी से अप्लाई कर पाओगे। और यहाँ पे एग्ज़ाम जो होगा आपका सिर्फ शिमला में होगा और मोस्ट प्रोबेबली ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा शिमला में। पेमेंट वगैरह आपको ऑनलाइन ही करनी पड़ती है, ये सब कुछ आपको पता होगा। अगर आप अच्छे से फॉर्म वगैरह फिलअप नहीं करते हो तो रिजेक्ट आपका फॉर्म हो सकता है। एडमिट कार्ड्स वगैरह आपको ऑनलाइन ही मिलेंगे जब आपका एग्ज़ाम होगा उसके कुछ टाइम पहले। कुछ एक सर्टिफिकेट्स इन्होंने बताए हैं जो आपको अपलोड करने हैं जैसे ही आप अप्लाई वगैरह करोगे। और सिलेक्शन कैसे होगी, तो यहाँ पे दो स्टेप्स होंगे। एक तो आपका जो टेस्ट होता है नॉर्मली स्क्रीनिंग टेस्ट, वो जिसको प्री एग्ज़ाम आप बोलोगे, और आपका फिर उसके बाद इंटरव्यू होगा जिसको पर्सनैलिटी टेस्ट बोलते हैं। सिलेबस जो है दोस्तों अस्सी क्वेश्चंस आएंगे M C Qs, B tech या फिर जो भी कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड है, प्रोग्रामिंग वगैरह सब कुछ ए टू जेड, ठीक है। और बाकी दस क्वेश्चंस आएंगे एच पी जी के के, और एच पी जी के का कोर्स आप ज्वाइन करना चाहो तो ज़रूर आप व्हाट्सएप करिए। ये दस में से दस आपके मार्क्स नहीं आएंगे तो दोस्तों आपको पूरा रिफंड मिलेगा। बस आपको ये कोर्स वगैरह ज्वाइन करना पड़ेगा, पूरा प्रोसीजर आपको व्हाट्सएप पर समझाया जाएगा, मैसेज ज़रूर करना, ठीक है। यहाँ पे नंबर आपको दिया जा रहा है, हालांकि आपके पास नंबर होगा ही होगा, काफ़ी पहले से आप जुड़े हैं हमारे साथ। और बाकी दस क्वेश्चंस आपको करंट अफेयर्स हो गए या फिर अदर जो भी है वहाँ से आएगा। कैटेगरी क्लेम्स जो होते हैं जैसे एस सी एस टी या फिर एक्स सर्विसमैन जो भी है, ward of freedom fighter and so on, ये सब कुछ दोस्तों आपको जो सर्टिफिकेट्स आपके पास ओरिजिनल होते हैं उनको शो करके ही सब कुछ होता है। जैसे ज्वाइनिंग आप करोगे जब डॉक्यूमेंट्स जब आपके चेक किए जाएंगे। बाकी अदर कंडीशंस जो हैं ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होती हैं, आप सभी को नॉर्मली पता होता है अगर आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो किसी भी, ठीक है। तो ये आशुतोष गर्ग जो आई ए एस हैं, सेक्रेटरी हैं Hpppsc के, उनकी तरफ से नोटिफिकेशन है, तो ऑफिशियल है, फेक नहीं हो सकता। नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में देख लेते हैं। एक पोस्ट है यहाँ पे कंप्यूटर प्रोग्रामर की, किस डिपार्टमेंट में, जल शक्ति विभाग अनरिजर्व्ड के लिए है। इसका मतलब ये होता है कि आप किसी भी कैटेगरी से हों, एस सी हों, एस टी हों, ओ बी सी हों, कोई भी हो, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ जनरल वाले ही इसके लिए अप्लाई करेंगे एंड सो ऑन। सैलरी जो है काफ़ी अच्छी मिलती है आपको। यहाँ पे दोस्तों दस हज़ार तीन सौ से लेकर के चौंतीस हज़ार आठ सौ और ग्रेड पे पाँच हज़ार अलग से मिलता है। बाकी जितना जल्दी हो सके आप अप्लाई कर देना, क्योंकि बाद में फिर प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। अगर कोई भी डाउट, कोई क्वेरी, कोई क्वेश्चन हो तो आप व्हाट्सएप करके ज़रूर बताइए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, ताकि जैसे ही रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशंस आएँ उनका वीडियो आप सभी तक पहुंच सके। जय हिंद, जय हिमाचल।